रणजी ट्रॉफी खेली जा रही है और इसकी शुरुआत हुई थी 13 दिसंबर 2022 से और आप देखेंगे 20 फरवरी 2023 तक ये चलेगी। और इसी तरफ आप लोग दलीप ट्रॉफी देखते होंगे, विजय हज़ारे ट्रॉफी के बारे में सुनते होंगे, देवधर ट्रॉफी, ईरानी ट्रॉफी, या आप लोग सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी के नाम के बारे में भी सुनते होंगे। और इनसे आपकी परीक्षाओं में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, आखिर ये ट्रॉफी है क्या। तो हम लोग इनके बारे में एक सामान्य जानकारी ले लेते हैं, एक सामान्य चर्चा कर लेते हैं। अगर आपके एग्जाम में भी इनसे क्वेश्चंस पूछा जाएगा तो आसानी से आप लोग भी इनका जवाब दे सकें। तो देख लीजिए, आप देखेंगे सबसे पहले हम लोग रणजी ट्रॉफी के बारे में बात करते हैं। भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड यानी कि बीसीसीआई की बात हो रही है, board of control for cricket in India. और आप सभी जानते हैं कि क्रिकेट की संस्था है और इसकी स्थापना दिसंबर 1928 में हुई थी। मुंबई में इसका हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। तो बीसीसीआई द्वारा स्थापित रणजी ट्रॉफी का नाम भारत के पहले टेस्ट क्रिकेटर रंजीत सिंह के नाम पर रखा गया है था और जिन्होंने इंग्लैंड और ससेक्स के लिए खेला था। रंजीत सिंह ने, जिन्हें भारतीय क्रिकेट के पिता के रूप में भी आप लोग जानते हैं, वास्तव में उन्होंने भारत के लिए कभी नहीं खेला है। रणजी ट्रॉफी को विभिन्न क्षेत्रों, क्षेत्रीय टीमों द्वारा एक दूसरे के खिलाफ खेली जाने वाली घरेलू प्रथम श्रेणी क्रिकेट श्रृंखला के रूप में माना जाता है। 1934 में घोषणा किए जाने के बाद श्रृंखला का पहला मैच 1934-35 में खेला गया था। ये जरूर याद रखिएगा, हो सकता है कि आपसे पूछ ले कि पहली बार रणजी ट्रॉफी कब खेली गई थी, 1934-35 में। ट्रॉफी प्रदान करने का काम पटियाला के महाराजा भूपेंद्र सिंह द्वारा किया गया था उस समय। और रणजी ट्रॉफी ने पिछले कुछ वर्षों में लोकप्रियता हासिल कर ली है और आधुनिक समय में इंग्लैंड में देसी क्रिकेट का दर्जा भी प्राप्त कर लिया है। और आप सभी जानते हैं कि क्रिकेट हमारे देश में सबसे पॉपुलर खेलों में से एक है। श्रृंखला की विशेषताओं में से एक सबसे विशिष्ट यह है कि विभिन्न राज्यों के क्षेत्रीय क्रिकेट बोर्डों के अलावा सरकारी टीमें भी प्रतियोगिता में भाग लेती हैं, जैसे Railway टीम हो गई, सरकारी उद्यमों से जुड़ी कई टीमें इसमें शामिल रहती हैं। रणजी ट्रॉफी 2022-23 में कुल 135 मैच खेले जाएंगे और कुल 22 टीमें हिस्सा ले रही हैं और जिन्हें चार ग्रुप्स में बांटा गया है। और रणजी ट्रॉफी 2021-22 मध्य प्रदेश ने जीती थी, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। और भी अन्य घरेलू क्रिकेट टूर्नामेंट होते हैं, इसमें आप देखें दलीप ट्रॉफी, तो नवानगर के कुमार दलीप सिंह के नाम पर दलीप ट्रॉफी भारत में एक घरेलू प्रथम श्रेणी क्रिकेट प्रतियोगिता है, जिसका पहला संस्करण उन्नीस सौ इकसठ बासठ में हुआ था। पहली बार उन्नीस सौ इकसठ बासठ में हुआ था। फिर आप देखते हैं कि विजय हज़ारे ट्रॉफी, विजय हज़ारे ट्रॉफी एक सीमित ओवरों में की घरेलू प्रतियोगिता है जिसमें खिताब के लिए भारत की विभिन्न राज्य टीमें आपस में एक दूसरे के से प्रतियोगिता करती हैं और इसका नाम प्रमुख भारतीय बल्लेबाज विजय हजारे के नाम पर रखा गया है। देवधर ट्रॉफी, देवधर ट्रॉफी भारत में वार्षिक रूप से आयोजित की जाने वाली लिस्ट ए के तहत 50 ओवर की घरेलू प्रतियोगिता है जो पहली बार उन्नीस सौ तिहत्तर चौहत्तर में सीजन में शुरू हुई थी। ईरानी कप, ये आप देखेंगे कि रणजी ट्रॉफी चैंपियनशिप के 25 साल पूरे होने पर बीसीसीआई ने 1960 में स्वर्गीय जैड और ईरानी ईरानी के नाम पर ईरानी ट्रॉफी का उद्घाटन किया था। ईरानी कप में हर साल पिछले साल के रणजी ट्रॉफी चैंपियन और बाकी भारतीय टीम के बीच होता है। फिर आप देखेंगे सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी तो 2008-9 में बीसीसीआई द्वारा पेश किया गया था और सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी एक टी ट्वेंटी क्रिकेट घरेलू चैंपियनशिप है जो रणजी ट्रॉफी की टीमों के बीच आयोजित की जाती है। तो इनके बारे में एक ओवरव्यू आप लोग रखा करिएगा, छोटे छोटे टॉपिक है लेकिन क्वेश्चंस पूछ लेता है कई बार, ठीक है।